नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं maggie करके एक डिस्कवरी हुई है जो लॉन्गेस्ट structure है milky Way में। अब maggie क्या है, एक लार्जेस्ट structure मिला है, कहाँ पे है ये? हमारे ही milky Way में, हमारी गैलेक्सी का पार्ट है। ये पचपन हज़ार लाइट ईयर्स दूर है अर्थ से। तो एग्जैक्टली इस तरह से इसको फाइंड किया गया, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं पूरा जो structure है हाइड्रोजन से बना हुआ है और इसी का नाम एस्ट्रोनॉमर्स ने maggie रखा है। तो जानेंगे एग्जैक्टली कि किस तरह का ये अनयूजुअल क्लाउड है हाइड्रोजन का, क्यों ये लार्जेस्ट या लॉन्गेस्ट structure है, ऐसा क्या है इसमें और कैसे इसको स्पॉट किया। आपको हर वीडियो के पीडीएफ में टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे, आप मुझे ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। देखिए गिगेंटिक structure है, 3900 लाइट ईयर्स लॉन्ग है और 150 लाइट ईयर्स वाइड है। ये 55,000 लाइट ईयर्स दूर है हमसे, हमारे सोलर सिस्टम से। अगर हम बात करें maggie की, ये जो नाम दिया गया है ये कोलंबिया की एक लॉन्गेस्ट रिवर पे नाम रखा गया, उस रिवर का नाम है मागदलेना, उससे निक नेम या उसको शॉर्ट में maggie कहा जाता है। अब इसको ढूंढने वाले जो एस्ट्रोनॉमर है उनका नाम है Juan Soler. Max Planck Institute of Astronomy Germany में इसे पहली बार डिटेक्ट किया गया और वहीं पे इसका नाम पड़ा maggie. वहाँ पे एक इसका कंप्लीट सर्वे चलता है जिसका नाम है थॉर। एस्ट्रोनॉमर्स ने इस क्लाउड को थॉर सर्वे के अकॉर्डिंग या थॉर सर्वे से ढूंढा है। H I O H recombination line of survey होता है milky Way को स्टडी करने के लिए। अभी एक रेडियो ऑब्जर्वेटरी के थ्रू स्टडी किया जाता है। ये रेडियो ऑब्जर्वेटरी न्यू मैक्सिको में स्टैब्लिश्ड है। जेंस्की वेरी लार्ज एरे ऑब्जर्वेटरी से ये ऑब्जेक्ट ढूंढा गया है। अब ये जो ऑब्जर्वेटरी है ये ऑब्जेक्ट्स देखती है जो मिल, मेन प्लेन के बाहर हैं milky Way के। जो milky Way का मेन प्लेन है उससे बाहर जितना भी मैटर है वहाँ पे ये सर्च करती है। यूजुअली ये जो एरिया है ये फ्लैटेंड डिस्क है और यहीं पे सारा मैटर गैलेक्सी में मिलता है। फ्लैटेंड डिस्क है तो यहाँ पे ढूंढ पाना आसान है, और क्योंकि ये जो हाइड्रोजन बलून था, ये जो hydrogen structure था, ये भी इस प्लेन के बाहर था, इसलिए इसको आसानी से स्पॉट कर लिया गया। अब एग्जैक्टली देखते हैं इसका structure कैसा है। ये हाइड्रोजन गैस से भरा हुआ है और ये सारे के सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं सेम स्पीड पे एक ही तरफ एक ही डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं। इससे पता चला कि एक सिंगल structure है, ना कि ये मल्टीपल क्लाउड्स है। सबसे बड़ी बात maggie की हम देखेंगे कि इसमें 92% एटॉमिक हाइड्रोजन है इसकी टोटल कॉम्पोजिशन में, और 8% जो है वो मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन है। तो इससे पता चल जाता है कि हाइड्रोजन रिच बलून है, क्लाउड है, और ये बाकियों से काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी है साइज़ में और काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट भी है। तो यही एक रीज़न है कि जो रिसर्चर्स हैं उनका इंटरेस्ट इसमें बन रहा है। जैसे कि अभी मैंने आपसे एक ऑब्जर्वेटरी की बात करी, जेंस्की very large array New Mexico, ये एग्जैक्टली ऑब्जर्वेटरी यहाँ पे स्टैब्लिश्ड है। इसमें 28 टेलीस्कोप्स इस तरह के लार्ज टेलीस्कोप्स लगे हैं जिसमें 27 हमेशा वर्किंग होते हैं। ये जो ऑब्जर्वेटरी है न्यू मैक्सिको में है, ये astronomy या वेवलेंथ रेडियो को पढ़ती है और इसमें से 27, जैसे कि हमने देखा 28 25 मीटर रेडियो टेलीस्कोप हैं जिसमें 27 हमेशा ऑपरेशनल रहते हैं। ये रोटेट करते रहते हैं और अब पूरी गैलेक्सी को स्टडी करते रहते हैं। इनको वाई शेप एरे में डिप्लॉय किया गया है। इनका जो इंस्ट्रूमेंटेशन है, इनका कंप्यूटेशन है, वो काफ़ी हाई एंड है और इसी की वजह से इसको ढूंढ पाना काफ़ी आसान रहा। क्योंकि हम बात कर रहे हैं गैलेक्सी की तो एग्जैक्टली देख लेते हैं गैलेक्सी होता क्या है। देखिए गैलेक्सी एक <clears throat> बड़ा मास होता है, एक ह्यूज कलेक्शन होता है गैस का, डस्ट का, बिलियंस ऑफ स्टार्स का और उसका अपना एक सोलर सिस्टम होता है। हमारी गैलेक्सी है milky Way. गैलेक्सी के जितने भी पार्ट्स हैं ये सब ग्रेविटी से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और यहाँ पे गैलेक्सी में अगर हम milky Way की बात करें तो milky Way के सेंटर में एक सुपर मैसिव ब्लैक होल है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक सुपर मैसिव ब्लैक होल के थ्रू ये गैलेक्सी जो है ग्रेविटी से बंधी हुई है। जैसे कि ये पूरा गैलेक्सी है, यहाँ पे हमारा सोलर सिस्टम है और बाकी और स्टार्स, गैसेस, अलग-अलग जो और एलिमेंट्स हैं वो सब गैलेक्सी में प्रेजेंट हैं। तो जल्दी से बात कर लेते हैं milky Way के कुछ क्विक फैक्ट्स। स्पाइरल शेप है, जैसे कि आप यहाँ पे शेप देख पा रहे हैं कि स्पाइरल शेप ये बनी हुई है। साथ ही साथ ये 13.6 बिलियन ईयर्स पुरानी है, एक लाख लाइट ईयर्स अक्रॉस है, यानी अगर आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक पहुँचने में आपको एक लाख लाइट ईयर्स लगेंगे। और 200 बिलियन स्टार्स हैं और रोटेशन का टाइम इसका 230 मिलियन ईयर है। एक रोटेशन 230 मिलियन ईयर में पूरी कर लेती है। इसी के साथ साथ एक और प्रोब की यहाँ पे बात हुई थी, एक गाया प्रोब है ई एस ए की, यूरोपियन स्पेस एजेंसी की। जो गाया प्रोब है वो भी एक एम्बिशियस मिशन है इसी पर्टिकुलर milky Way गैलेक्सी के लिए। ये कर क्या रहा है, थ्री डी मैप बना रहा है हमारी गैलेक्सी का और ये इसके कॉम्पोजिशन, फॉर्मेशन और एवोल्यूशन पे स्टडी कर रहा है। ये गाया जो प्रोब है ये सन के चारों तरफ घूम रहा है, लगभग मिलियन माइल्स <clears throat> मिलियन माइल्स दूर है अर्थ से और 2013 में इसको ई एस ए ने लॉन्च किया था। इसकी जो जर्नी है वो काफ़ी डिस्क्रीट रही है, इसने काफ़ी पिक्चर्स milky Way की बनाई है और बहुत सारी छोटी-छोटी गैलेक्सीज को इसने स्टडी किया है। हम देखें अगर इसको लगभग टेन, टेन ऑफ थाउजेंड्स कुछ प्रीवियसली अनडिटेक्टेड ऑब्जेक्ट्स थे जो गाया के थ्रू ढूंढे गए हैं, इसमें एस्टेरॉइड्स भी रहे हैं और उसमें देखा भी गया कि आसपास कौन-कौन से सर्कल्स जो हैं वो घूम रहे हैं, कितने सुपरनोवाज एक्सप्लोर्ड हुए हैं। अब इस, इस रिसर्च से जो हमारे एस्ट्रोफिजिसिस्ट हैं उनको काफ़ी चीज़ें पता चली हैं, उनको डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पता चला है, डार्क मैटर के, इनविजिबल सब्सटेंस के बारे में पता चला है, universe को उन्होंने बहुत थॉरली स्टडी किया है। साथ ही साथ इस प्रोब ने एक अल्बर्ट आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को भी स्टडी किया है कि कैसे जो लाइट है वो डिफ्लेक्ट होती है सन से और उसके प्लैनेट से, ठीक है, किस तरह से लाइट का डिफ्लेक्शन होता है, जो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है उसको भी स्टडी करा। और इस सैटेलाइट में एक बिलियन पिक्सल कैमरा है जो अब तक का लार्जेस्ट है स्पेस में और बहुत पावरफुल है ये। इनफैक्ट अगर एक ह्यूमन हेयर की बात करें तो उसके डायमीटर को नाप सकता है 621 माइल्स या 1000 किलोमीटर दूर से। ये साथ ही साथ पिन पॉइंट करता है स्टार्स की लोकेशन को और उनके मूवमेंट को ट्रैक करता रहता है। स्टार्स को लगभग 70 बार स्कैन करता है स्टार को और साथ ही साथ साइंटिस्ट को पता चल जाता है कि वो डिस्टेंस कितना है अर्थ और हर स्टार के बीच में। इससे वो पता कर पाते हैं कौन सा स्टार अर्थ से कितनी दूर है। इसका पहला बैच जो है डेटा का वो 2016 में रिलीज़ किया गया था, जिसमें ब्राइटनेस और पोजीशंस देखी गई थी लगभग बिलियन स्टार्स की, और लगभग 2018 तक 1.7 बिलियन स्टार्स इस गैलेक्सी के ये मैप कर चुका था। तो एक ही पिक्चर ड्रॉ करी गई थी, एक ही पिक्चर ली गई थी जो स्पेस एजेंसी का गाया प्रोब है ईएसए का, उसने कुछ इस तरह की हमारी गैलेक्सी की पिक्चर डिफाइन करके इमेज जो है वो प्रोड्यूस करी थी। तो आशा करता हूँ ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अच्छा, आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है, हमारा टारगेट Prelims 2022 का जो क्रैश कोर्स है वो आपके जीएस फाउंडेशन के साथ ऐड कर दिया गया है। आप जल्दी से जीएस फाउंडेशन का सब्सक्रिप्शन लीजिए। वन सब्सक्रिप्शन में आपको कंप्लीट फाउंडेशन मिलेगा और साथ ही साथ Prelims 2020 को टारगेट करने का एक कंप्लीट मॉड्यूल मिलेगा। मॉड्यूल यहाँ क्यूरेट किया गया हमारी बेस्ट फैकल्टी द्वारा, सारे टॉपिक्स कवर किए जाएंगे, Prelims ओरिएंटेड होगा और Prelims आपको क्वालिफाई करने में काफ़ी हेल्प करेगा क्योंकि इसमें सी सैट भी इंक्लूडेड है। तो जल्दी परचेस कीजिए अपना सब्सक्रिप्शन। मीनवाइल मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.